हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर। आज पढ़ेंगे अध्याय चार। अध्याय चार में हमें पढ़ना है शब्द भंडार। तो देखिए टेस्ट स्किल में किस तरह के प्रश्न हैं। पर्यायवाची शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, श्रुति संभिन्नार्थक शब्द, विलोम शब्द, अनेकार्थी शब्द। पहला जो है, एक दूसरे का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? तो उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को हम कहते हैं विलोम शब्द। अगला दूसरा नंबर, एक से अधिक अर्थ अभिव्यक्त करने वाले शब्दों को क्या कहा जाता है? तो उन्हें हम कहते हैं अनेकार्थी शब्द। तो इसका आंसर हो जाएगा ग। अगला है, श्रुति संभिन्नार्थक शब्द किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जो उच्चारण की दृष्टि से असमान हुए होते हुए भी समान होने का भ्रम पैदा करते हैं, उन्हें हम कहते हैं श्रुति संभिन्नार्थक शब्द। अगला चौथा नंबर, दी गई चित्र तालिका को देखकर पर्यायवाची शब्दों को अशुद्ध विकल्प का चयन करिए। तो देखिए फूल है, फूल को पुष्प, सुमन, प्रसून कहते हैं। हाथी, हाथी, दंती, हस्त कहते हैं, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। फिर है राजा, राजा को नर नहीं कहते तो ये गलत हो जाएगा। राजा को क्या क्या कहते हैं? नरेश कहते हैं, नृप कहते हैं, और देखिए क्या कहते हैं, भूपति कहते हैं, शासक कहते हैं, भूमिपाल कहते हैं, सम्राट कहते हैं, अधिपति कहते हैं। तो ये सब राजा के हैं। और यहाँ पे जो ऑप्शन गलत है वो है आपका गा ऑप्शन गलत है यहाँ पे, तो अशुद्ध ही पूछा था। और ये देखिए वो उपवन, वाटिका, बाग, ये बगीचे को कहते हैं, ये भी ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर फाइव, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्दों को भरिए, शब्द के पर्यायवाची शब्द से रिक्त स्थान भरिए। तो पर्यायवाची शब्द भरना है। शरीर का स्वस्थ होना जरूरी है, इसलिए तो कहा गया है पहला सुखी निरोगी काया, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? काया। सनाथ शब्द का विलोम क्या होगा? तो सनाथ का जो विलोम होता है वो होता है अनाथ। क्या होता है? अनाथ। सातवां नंबर, दिए गए वाक्य में उचित विलोम शब्दों का जोड़ा चुनकर रिक्त स्थान भरिए। मनुष्य को अपनी डैश से अधिक नहीं करना चाहिए, तो मनुष्य को जितना उसका कमाई है उससे ज्यादा उसको खर्च नहीं करना चाहिए, तो आय और व्यय नहीं करना चाहिए। अगला, तो इसका आंसर हो जाएगा खा। और फिर है आठवां नंबर, ये क्या है? झोपड़ी। तो झोपड़ी का यहाँ पे प्रश्न क्या कहा है? दिए गए चित्र को देखकर उसका उचित विलोम शब्द चुन। तो विलोम क्या होगा? झोपड़ी का उल्टा क्या होता है? महल। तो इसका आंसर हो जाएगा का महल। अगला है नाइन नंबर, निम्नलिखित में से विलोम शब्दों का अशुद्ध जोड़े का चयन करिए। तो अशुद्ध जोड़ा यहाँ पे क्या है? अशुद्ध है यहाँ पे आदर्श और यथार्थ। तो देखिए आदर्श का जो विलोम होगा वो आपका क्या होगा? वो होगा दुराचारी। दुराचारी। अर्थ का अनर्थ ये भी ठीक है, अनुराग का विराग ये भी ठीक है, बंधन का मुक्त ये भी ठीक है। दसवां नंबर, दिए गए वाक्य में उचित शब्द से रिक्त स्थान भरिए। तो मुझे कल की घटना की जानकारी नहीं है, तो क्या है यहाँ पे हो जाएगा? अस्पष्ट जानकारी नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा का। कोश और कोश के लिए उचित अर्थ वाला विकल्प बताइए। तो कोश के लिए क्या होगा? कोश का मतलब होता है शब्द भंडार और इस कोश का मतलब होता है खजाना, तो इसका आंसर हो जाएगा खा। पोत का अर्थ है जहाज, पोत का मतलब होता है जहाज और पौत्र का मतलब क्या होता है? तो पौत्र का मतलब होता है पोता।
अगला है सस्ता और रोगी का भोजन, तो स, रास्ता, सॉरी रास्ता और रोगी, तो रास्ता का मतलब होता है पथ, पथ मतलब रास्ता, और रोगी का मतलब होता है पथ्य, पथ मतलब जो बीमार व्यक्ति है उसे हम कहते हैं। अगला है चौदह नंबर, निम्नलिखित वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन करें जिसका आदि ना हो, जिसका आदि ना हो उसे हम कहते हैं अनादि। क्या कहते हैं? अनादि। पंद्रह नंबर, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्दों के लिए एक शब्द का चयन करिए। मेरी कक्षा का मॉनिटर बहुत बोलता है, तो मेरी कक्षा का मॉनिटर जो बहुत बोलता है, तो बहुत बोलने वाले को हम क्या कहते हैं? वाचाल कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा घा। और जो कम बोलता है उसे हम क्या कहते हैं? मितभाषी। सोलह नंबर, सहपाठी शब्द के लिए एक से अधिक शब्दों वाला विकल्प का चयन करें। तो सहपाठी किसे कहते हैं? साथ पढ़ने वाले को हम कहते हैं सहपाठी। सत्रह नंबर, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्दों के लिए शब्द का चयन करिए। ईश्वर का आकार, ईश्वर आकार रहित, तो जो आकार रहित होता है जिसका कोई शेप नहीं होता उसे हम कहते हैं निराकार। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, निराकार। अठारह नंबर, मिलान के शुद्ध विकल्प का चयन करिए। तो शुद्ध विकल्प का यहाँ पे चयन करेंगे तो देखिए जहाँ जाना सरल हो तो उसे दुर्गम नहीं कहते, गलत हो जाएगा। तो जहाँ जाना हो उसको कहते हैं सुगम, और जहाँ जाना मुश्किल हो उसे कहते हैं दुर्गम, तो ये भी गलत हो गया। जिसमें दया ना हो उसे निर्दयी कहते हैं, बिल्कुल ठीक है, यही इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। जिसमें करुणा हो उसे क्या कहते हैं? आकरुण, ये भी गलत है, उसे कहते हैं करुणामय। क्या कहते हैं? करुणामय या दयालु कहते हैं। अगला उन्नीस नंबर, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द कल का अनेकार्थक शब्द नहीं है? तो अनेकार्थक शब्द नहीं है तो यह है आपका मृत्यु। कल का मतलब मशीन होता है, चैन होता है, बीता हुआ दिन होता है। बीस नंबर, निम्नलिखित शब्दों से कौन सा आराम का अनेकार्थी शब्द नहीं है? तो आराम का अनेकार्थी शब्द यहाँ पे क्या नहीं है? तो वो है आपका संख्या। आराम का मतलब विश्राम होता है, बाग होता है और रोगों से दूर होना होता है। मेधावी खंड में आते हैं, स्त्री को हम क्या क्या कहते हैं? यहाँ पे क्वेश्चन का है निम्नलिखित में से पर्यायवाची शब्दों के अशुद्ध विकल्प का चयन। तो अशुद्ध यहाँ पे कौन सा? तो स्त्री को नारी कहते हैं, महिला कहते हैं, वनिता कहते हैं, ठीक है। सूर्य को मयंक सुधांशु इंदु नहीं, तो मयंक सुधांशु इंदु हम किसे कहते हैं? चंद्रम को कहते हैं, यानी कि चंद्रमा को कहते हैं। सूर्य क्या? तो यहाँ पे गलत है। सूर्य को क्या कहते हैं? दिन, दिनकर, दिवाकर, भास्कर। उसके बाद है पर्वत। पर्वत को क्या कहते हैं? पहाड़ कहते हैं, शैल कहते हैं, गिरी कहते हैं, ये भी ठीक है। गणेश को गजानन, लंबोदर और गणपति कहते हैं, ये भी ठीक है। अब श्रुति संबंधार्थक शब्दों का उचित विकल्प का चयन करिए। तो देखिए यहाँ पे जैसे अलग का मतलब होता है बाल और अलका का मतलब क्या होता है? एक नारी। अब यहाँ पे वो भी ठीक है। अथक का मतलब होता है बिना थके और अकथ का मतलब होता है जो कहा ना गया हो। अध्ययन का मतलब होता है पढ़ना और अध्यापन का मतलब होता है पढ़ाना। तो इसमें कौन सा गलत है? तो इसमें कोई भी गलत नहीं है, इसमें सभी सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा घ। निम्नलिखित में से चार शब्द लिखे गए हैं, प्रत्येक में से एक शब्द भिन्न है, भिन्न शब्दों वालों का विकल्प। देखिए बारिश को पानी, गीला, बादल कहते हैं, लेकिन राम नहीं कहते हैं। घर को दरवाजा, खिड़की, जंगल, दीवार कहते हैं, तो जंगल नहीं कहते घर को।
ठीक है, इसमें ये नहीं है जैसे घर से रिलेटेड क्या क्या है, दरवाजा है, खिड़की है, दीवार है, ये सब घर में होता है। सूरज में धरती, धूप, पसीना, गर्मी, तो धरती, धूप, पसीना, गर्मी तो आपका जो है ही है, लेकिन यहाँ पे धरती सबसे अलग है क्योंकि ये ग्रह है। धूप, पसीना, गर्मी ये सब धूप से होता है। तो इसमें क्या क्या हो गया, राम जंगल धरती, राम जंगल धरती, इसका आंसर हो जाएगा गा। अगला चौबीस नंबर, अनेकार्थक शब्दों के अशुद्ध विकल्प का चयन करिए। तो देखिए अर्थ का होता है प्रयोजन और धन व्याख्या, ये भी ठीक है। जवान को हम कहते हैं सैनिक, युवक, योद्धा, ये भी ठीक है। जान को कहते हैं प्राण, शक्ति, जीवन, ये भी ठीक है। घा नंबर, घन को क्या कहते हैं, घड़ा, हृदय, कम, तो ये गलत हो जाएगा। घन को कहते हैं मेघ, बादल, घटा और अंबुद, अंबुद। अगला है यहाँ पर ट्वेंटी फाइव नंबर, ये देखिए चांद है, चांद को हम क्या क्या बोलते हैं, चंद्र, शशि, राकेश, तो हो जाएगा तीन नंबर। ये क्या है, पृथ्वी, पृथ्वी को क्या क्या कहते हैं, धरा, भू, वसुंधरा, तो हो जाएगा चार नंबर। फिर है यहाँ पे माँ सरस्वती को क्या क्या कहते हैं, शारदा, वीणा पाड़ी, भारत, तो हो जाएगा दो नंबर। और ये आपका क्या है, नदी, नदी को क्या कहते हैं, सरिता, नदी और टटनी, तो हो जाएगा पहला नंबर। तो थ्री फोर टू वन इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर का थ्री फोर टू वन। तो दोस्त यहाँ पे वीडियो खत्म होता है। वीडियो को कैसा लगा कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। और फाइनली अगर आप कुछ पे करना चाहते हैं तो ये मेरा क्यू आर कोड है, आप इसे स्कैन करके जो भी सेंड करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। फाइनली मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।